हालो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज के वीडियो में मैं आपसे सेयर करना चाहूंगी कि अगर हम अपने टेरेस गार्डन पे या फिर अपने गार्डन में अगर आप जीमिकन लगाना चाहेंगे तो उसको किस तरह लगाया जाता है और इसका उप्यक क्या जाता है इसमें क्या-क्या गून है और इसकी मिठी कैसी होनी चाहिए कभ लगाना चाहिए पुद्स आरी जानकारी दो तरह के होते हैं एक हैं देसी और एक जो आपको बजार से बहुत आसानी से मिल जाता है वो देसी नहीं है तो यह hybrid टाइप के रहते हैं और यह मेरे पास जो है वो बिल्कुल गाव में होने वाला देसी है तो इसी तरह से यह दो तरह के रहते हैं सुरण गाव में इसको सु इसको उपयोग में कैसे लेते हैं, तो फ्रेंट्स ये बहुत गुनकारी हैं, बहुत ही इसमें बहुत सारे गुन हैं, हेल्थ के लिए भी हैं, और आयरवेदी का गुन भी इसमें बहुत सारे हैं, तो वैसे लोग इसको कम पसंद करना करते हैं, खाने के उपयोग में कम लेते लेकिन हमें इसको खाना चाहिए, खास करके अभी जो ठंडी का सिजन है, इसमें इसको जरूर उप्योग में लाना चाहिए, और देखिए, यह में गाउंसे लेके आई थी, तो मैंने सोचे चलिए इसके बारे में, अगर हम लगा सकते हैं, गंबले में, पॉट में, तो हम इस इसको खाते के से हैं तो इसको खाते हैं तो आलो के साथ मिला के खाते हैं कोई कोई इसमें भाजी मिलाते हैं अपने अपने तरीके से सब लोग इसको बना के खाते हैं जब इसको खाते हैं तो इसके अंदर जो एसेडिक प्रॉपर्टी हैं वो बहुत ही ज़्यादा है इसलिए गले में एक अजीब सी चरहराहट सी होती है कहने का मतलब यह है कि गले में मूँ में आपको खुजली आती है इसको खाने से क्योंकि एसेडिक जो गूण है यह इसमें बहुत ही ज़्यादा है इसकी वज़े से हमारे गले में यह खुजली होता है और फ्रेंड्स आप देखिए कि जब हम इसको लगाते हैं इसका लगाने का जो समय है जो टाइम है ओ हैं फरवरी या मार्च फरवरी मार्च में इसको लगाया जाता है और जब ये बड़ा हो जाता है तो इसको निकाल लेते हैं और बागी जो इसके जो चोटे-चोटे इसके पॉपस हैं ये लगाया जाता है वापस और देखे ये मैंने लेकर आई हूं और इसे मेंसे भी मैंने तोड़ा है तो ये वापस लगा देते हैं हम और इसका लगाने का समय हैं मार्छ एप्रिल मार्ट अप्रिल में लगाते हैं तो ये नावंबर डिसेंबर तक खाने के लिए तयार हो जाता है तो ये लगाने का समय इसका अभी आप फरवरी में भी लगा सकते हैं इसको और हम टेरेस गार्डन पे अपने गमलों में भी आसाने से ये पॉप्स लग जाएंगे ये सब भी लग जाएंगे चोटे-चोटे अगर आप ऐसे बड़े को लगाना चाहते हैं तो जब भी अगर इसको लगाएं तो काटके भी लगा सकते हैं लेकिन ये इसकी आँख होना जरूरी है क्योंकि आँख नहीं रहेगी तो यह उगेगा नहीं इसलिए जब बड़ा अगर आप जिमीकन लगाते काट के लगाते हैं तो इसकी आँख होना बहुत जरूरी है क्योंकि यहीं से यह उगेगा और आगे बढ़ेगा जब उगेगा उगने के बाद जब बड़ा होता है तो देखिए ये छोट-छोटी इसके जो बच्चे हैं वो ऐसे होते हैं और ये भी आगे जाके बड़े हो जाते हैं तो इसी से फिर इस तरह बड़ा सूरन बनता है बड़ी साइच का लगाने से लग सकता है आराम से काटके लगा सकते हैं हम इसको और आँख वाला लेते हैं अगर आपको बड़ा नहीं लगाना है छोटे लगाना है तो आप इस तरह की छोट-छोटी जो इसकी आँखे हैं इस को लगा सकते हैं एह आखें सब लग जाएगी एमें लगाने के लिए लाइ हूं कि मैं ट्राइ कर रही हूं पहली बार अपने गंले में लगाने के लिए क्योंकी इसकी तो सब्जी design बन जाएगे लेकिन मेरे साथ बहुत सारी इसकी आखीं है तो اिसको मैं अपने तो लगाना चाहती हूं और फ्रेंस इसके अलावा मैं आपसे यह भी बताना चाहती हूं कि अगर आप जमिन में लगाते हैं या फिर पॉट में लगाते हैं तो खाद क्या देना है वो बहुत ज़रु है तो खाद इसको इसको बरपुर मातरा में गोबर खाद चाहिए इसमें आप ये डियेपी हैं वो भी आप दे सकते हैं और इसके अलावा आप इसमें पुटास भी देना जरूरी है क्योंकि ये सब बड़ा सब्जी है बड़ा कंद है तो उस हिसाब से उसको ज्यादा खाद चाहिए वो लगाने के समय चाहिए उसके बाद आप को ज्यादा इसमें खादवात देने की जरूरत में है क्योंकि वो जमिन में इसकी सब्जी बनना सुरू हो जाती है तो लगाते समय ये हमें ध्यान रखना चाहिए और लगा सकते हैं पॉट में भी लगा सकते हैं तो मैं भी ट्राइब करूंगी इसको लगाने के लिए तो इसलिए अगर मेरे पास ये था तो मैंने आपसे शेयर किया और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिए नए है तो सब्सक्राइब कर लेजे फ्रेंड्स लाइक भी जरूर करिए अगर कुछ बोलना चाहते हैं कुछ कहना चा